ये Boat And Stream नाव एवं धारा का Part-4 है। इससे पहले इस चैप्टर से हम तीन पार्ट पढ़ चुके हैं। तीनों पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीनों पार्ट में हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व किया था। जैसा कि हमने पहले कहा था कि पार्ट वाइज हम जितने टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर से बनते हैं सारे प्रश्नों को हम सॉल्व करना सीखेंगे। ये पहला प्रश्न है, एक नाव की स्थिर जल में गति 6 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा की गति 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा है। एक व्यक्ति 22.5 किलोमीटर की दूरी पर एक स्थान से नौका को चलाकर जाता है, फिर आरंभिक बिंदु पर वापस आता है, तो उसके द्वारा लिया गया कुल समय कितना है। पार्ट वन में हमने कुछ क्वेश्चन किए थे, ये उसी पे आधारित है, बस थोड़ा सा टाइप अलग है। अगर नाव जाता है तो धारा के दिशा में जाएगा, अगर वो वापस आएगा तो धारा इस दिशा में बह रही होगी तो ऐसे वापस आएगा। मतलब वो अगर जाएगा तो धारा के दिशा में जाएगा और अगर वापस आएगा तो विपरीत दिशा में वापस आएगा। ये कंसेप्ट है इस क्वेश्चन में। टोटल डिस्टेंस है 22.5 किलोमीटर का, जो उसे तय करना है। हमें बताना है कि इस 22.5 किलोमीटर दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा। नाव का चाल यहाँ पे दिया गया है। नाव का चाल है 6 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा का चाल भी दिया गया है 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा। धारा के दिशा में अगर नाव जा रहा है तो धारा का वेग और नाव का वेग जुड़ जाएगा, तो धारा के दिशा में हम निकालेंगे तो क्या होगा, स्पीड छः प्लस वन पॉइंट फाइव मतलब कि सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो जाएगा धारा के दिशा में स्पीड। धारा के विपरीत अगर हम निकालेंगे तो क्या होगा, सिक्स माइनस वन पॉइंट फाइव मतलब कि फोर पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा। ये हमने निकाल लिया धारा के दिशा में सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा और धारा के विपरीत फोर पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा। अब हमें पता करना है कि अगर वो बाईस पॉइंट फाइव किलोमीटर, बाईस दशमलव पाँच किलोमीटर इस स्पीड से जाता है तो उसे कितना समय लगेगा, अगर वो बाईस पॉइंट फाइव किलोमीटर इस स्पीड से जाता है तो उसे कितना समय लगेगा। हमें बताना है जाने और आने का कुल समय। हमें टाइम पता करना है। टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। पहले केस में धारा के दिशा में अगर हम निकालेंगे तो डिस्टेंस है बाईस पॉइंट फाइव किलोमीटर और स्पीड है सात दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, तो यहाँ से टाइम निकल जाएगा डिस्टेंस बाय स्पीड। अगर हम धारा के विपरीत निकालेंगे, बाईस पॉइंट फाइव किलोमीटर डिस्टेंस है और चाल है फोर पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा, इसे कटाएंगे तो ये जो है पचहत्तर, ये तीन बार में इसे काटेगा और ये जो पैंतालीस है ये पाँच बार में इसे काटेगा, तो यहाँ पे बचेगा क्या, यहाँ से मिलेगा तीन घंटा और यहाँ से मिलेगा पाँच घंटा। टोटल हमें कितना समय लगेगा, आठ घंटे का समय लगेगा इस डिस्टेंस को क्रॉस करने में, एक बार धारा के दिशा में जाने में और एक बार धारा के विपरीत दिशा में आने में। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब बनाते हैं हम एक अगला प्रश्न।
इस क्वेश्चन में दिया गया है कि स्थिर जल में एक नाव की चाल 20 मीटर पर सेकंड है और धारा की चाल 10 मीटर पर सेकंड है। धारा के विपरीत 6 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। यहाँ पे नाव का चाल दिया गया है, नाव का चाल है 20 मीटर पर सेकंड का और धारा का चाल भी दिया गया है जो है 10 मीटर पर सेकंड का। बोला गया है धारा के विपरीत जाने में 6 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। धारा के विपरीत क्या होगा, नाव के स्पीड से हम धारा की स्पीड को माइनस करेंगे, ऐसा हम सभी क्वेश्चन में करते आए हैं। अगर माइनस करेंगे तो आएगा 10 मीटर पर सेकंड। ये स्पीड है धारा के विपरीत दिशा में और डिस्टेंस कितना है हमारे पास, 6 किलोमीटर का डिस्टेंस है। 6 किलोमीटर को हम मीटर में बदल लेते हैं 6000 मीटर, या फिर इसे मीटर में बदलना पड़ेगा या फिर इसे किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना पड़ेगा, तो ही हम इस क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। बताना है कि 6 किलोमीटर दूरी को तय करने में इस स्पीड से उसे कितना समय लगेगा, तो टाइम निकालना हमें। टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस बाई स्पीड। डिस्टेंस है 6000 मीटर का और स्पीड है 10 मीटर पर सेकंड का। इसे कटाएंगे तो यहाँ पे आएगा 600 सेकंड। 600 सेकंड में कितने मिनट होते हैं आप निकाल सकते हैं। 600 बटा साठ करेंगे तो ये 10 बार में कट जाएगा, मतलब कि 10 मिनट हो जाएगा इसका आंसर। तो इस तरह के ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। ये औसत गति एवरेज स्पीड का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। एक आदमी जो स्थिर जल में 5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तैर सकता है, वह धारा के विपरीत एक निश्चित दूरी निश्चित गति से तय करता है और प्राथमिक बिंदु पर वापस आता है। मतलब कि एक बार वह धारा के दिशा में जाता है और एक बार धारा के विपरीत दिशा में वापस आता है। यदि धारा की गति 2 किलोमीटर प्रति घंटा है तो आदमी की कुल यात्रा के दौरान औसत गति कितनी थी। यहाँ पे आदमी का तैरने का स्पीड दिया गया है शांत जल में 5 किलोमीटर प्रति घंटा, ये जो है उसका स्पीड है मैन का। और धारा का वेग भी दिया गया है, तो धारा का वेग हम यहाँ पे लिख लेते हैं। यहाँ दिया गया है 2 किलोमीटर प्रति घंटा, 2 किलोमीटर प्रति घंटा ये धारा का वेग है। अगर वो धारा के दिशा में जाएगा तो उसका चाल क्या होगा, दोनों स्पीड आपस में जुड़ जाएंगे तो पाँच प्लस दो इक्वल टू सात किलोमीटर प्रति घंटा। अगर वो धारा के विपरीत जाएगा तो इसका स्पीड क्या होगा, five minus two equal to three kilometre प्रति घंटा। ये धारा के दिशा में है और ये धारा के विपरीत दिशा में है। बोला गया है कि कुल यात्रा के दौरान औसत गति कितनी है। अगर आपने टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ा है तो आपको पता होगा एवरेज स्पीड का एक फॉर्मूला होता है two X Y by X plus Y. बस आप इस फॉर्मूले पे इसे पुट करेंगे और आंसर आपका आ जाएगा दो गुना सात गुना तीन divide by seven plus three equal to ten. कटाएंगे ये पाँच बार में कट जाएगा, यहाँ पे आएगा इक्कीस बटा पाँच। इक्कीस बटा पाँच को अगर तोड़ेंगे तो चार सही एक बटा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो जाएगा एवरेज स्पीड। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ये तो फॉर्मूला वाला तरीका हमने बनाया है, इसका एक कंसेप्ट भी होता है, उसे भी हम सीखेंगे। तो अगर हम नॉर्मल मेथड से बनाएंगे तो हमें पता है कि एवरेज स्पीड होता क्या है, टोटल डिस्टेंस बटा टोटल टाइम। ये हमारा है एवरेज स्पीड। यहाँ पे हमें टोटल डिस्टेंस और टोटल टाइम पता होना चाहिए, तभी हम इस क्वेश्चन को नॉर्मल मेथड से बना सकते हैं। शांत जल में उस आदमी का चाल है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा और धारा का चाल है दो किलोमीटर प्रति घंटा। धारा के दिशा में अगर जाएगा तो फाइव प्लस टू हो जाएगा सात किलोमीटर प्रति घंटा और धारा के अगर विपरीत जाएगा तो फाइव माइनस टू मतलब कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा। ये चाल है धारा के दिशा में और ये धारा के विपरीत दिशा में। टोटल डिस्टेंस हम मान लेंगे कि इसका एक एलसीएम लेंगे, जैसे हम इक्कीस एक एलसीएम ले लेते हैं, ये हमारा मान लेते हैं टोटल डिस्टेंस है, ये हमारा टोटल डिस्टेंस है। तो इस डिस्टेंस को धारा के दिशा में और धारा के विपरीत दिशा में अगर क्रॉस करता है तो उसे कितना समय लगेगा, धारा के दिशा में कितना समय लगेगा, टाइम निकालेंगे डिस्टेंस बाई स्पीड। तो पहले कंडीशन में स्पीड है सात किलोमीटर तो होगा इक्कीस बटा सात। दूसरे कंडीशन में स्पीड है तीन किलोमीटर, यहाँ पे होगा इक्कीस बटा तीन। तो यहाँ से आएगा तीन और यहाँ से आएगा सात, ये हो जाएगा seven plus three equal to ten, ten घंटा, दस घंटा जो टोटल टाइम हमने निकाल लिया। हमें टोटल डिस्टेंस पता होना चाहिए, तो 21 किलोमीटर जाएगा और 21 किलोमीटर वापस आएगा, मतलब कि 42 किलोमीटर टोटल हमारा डिस्टेंस हो गया। हमें टोटल डिस्टेंस भी मिल गया और टोटल टाइम भी मिल गया, तो हम इसका एवरेज स्पीड निकाल सकते हैं। टोटल डिस्टेंस है 42 किलोमीटर और टोटल टाइम है 10 घंटे का। इसे कटाएंगे तो ये 21 बार में दो से कटेगा और ये पाँच बार में, ये सेम पहले जैसा ही आ जाएगा इक्कीस बटा पाँच। इसे तोड़ेंगे तो आएगा चार सही एक बटा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। तो इस तरह आप इसे बेसिक मेथड से भी बना सकते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में दिया गया है कि एक नाव धारा के दिशा में कुछ दूरी एक घंटा में तय करता है तथा धारा के विपरीत दिशा में एक सही एक बटा दो घंटा में तय करता है। यदि धारा का वेग तीन किलोमीटर प्रति घंटा है तो शांत जल में नाव का वेग कितना होगा। हम यहाँ पे डिस्टेंस मान लेते हैं एक्स किलोमीटर का है। अगर वह धारा के दिशा में जाएगा तो स्पीड क्या होगा? अगर वो धारा के दिशा में जाता है तो स्पीड हम कैसे निकालेंगे? स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? Distance by time. Distance से हमारा एक्स किलोमीटर हम यहाँ पे लिखते हैं और टाइम है एक घंटे का। ये हो गया धारा के दिशा में स्पीड। यदि हम धारा के विपरीत निकाल रहे हैं, धारा के विपरीत क्या होगा?
डिस्टेंस है हमारा एक्स किलोमीटर, सेम डिस्टेंस है और टाइम यहाँ पे दिया गया है दो एकम दो एक तीन बटा दो, तीन बटा दो घंटा, तीन बटा दो घंटा है। यहाँ पे डिस्टेंस बाई स्पीड होगा तो डिस्टेंस हमारा एक्स किलोमीटर है, स्पीड डिवाइड में है तो उल्टा हो जाएगा दो बटा तीन, तो यहाँ पे आ जाएगा two x by three kilometre प्रति घंटा। ये हो जाएगा धारा के विपरीत में इसका स्पीड। अगर आपको धारा के दिशा में चाल पता है और धारा के विपरीत दिशा में चाल पता है तो आप धारा का वेग निकाल सकते हैं x minus y divided by two. यहाँ पे x क्या है, x बटा वन और y है टू एक्स बटा थ्री। इससे इसको माइनस करेंगे और दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे x बटा वन माइनस टू एक्स बटा थ्री, इस वन को हटा देते हैं हम, तो क्या होगा थ्री एक्स, थ्री एक्स में से टू एक्स अगर माइनस करेंगे तो यहाँ पे आएगा एक्स बटा थ्री, इसके नीचे डिवाइड बाई टू करना है तो हम इसे एक बटा दो कर देते हैं तो यहाँ पे आया एक्स बटा छः। ये हो गया धारा का वेग जो हमें तीन किलोमीटर प्रति घंटा दिया गया है। तो यहाँ से हम x का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो x का वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो क्या होगा, x इक्वल टू क्रॉस गुना होगा छः या अट्ठारह, मतलब हम यहाँ से डिस्टेंस हमने निकाल लिया है अट्ठारह किलोमीटर डिस्टेंस हमें पता चल गया है। अब हम धारा के दिशा में और धारा के विपरीत दिशा में दोनों का स्पीड आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि टाइम हमें पता है। तो धारा के दिशा में क्या होगा, x के जगह पे अठारह लिखेंगे, अठारह बटा वन तो अठारह किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। और धारा के विपरीत अगर निकालेंगे तो टू गुना एक्स के जगह पे अठारह बटा तीन, ये छः बार में कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा बारह किलोमीटर प्रति घंटा। हमें बताना है शांत जल में नाव का वेग। तो शांत जल में नाव का वेग कैसे निकालते हैं, अगर आपको धारा के दिशा में और धारा के विपरीत दिशा में स्पीड पता हो तो शांत जल में नाव का वेग कैसे निकालते हैं, x plus y divided by two. यहाँ पे x 18 किलोमीटर प्रति घंटा है और y 12 किलोमीटर प्रति घंटा है, दोनों को जोड़ेंगे 18 प्लस 12 डिवाइडेड बाई टू, इसे जोड़ के निकलेगा 30 डिवाइड बाई टू, ये कट जाएगा 15 बार में, तो हमारा आंसर हो जाएगा कितना, 15 किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो जाएगा हमारा शांत जल में नाव का वेग। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम पार्ट वाइज जितने टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं हम सारे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे।